सर में मान्य प्रदान मंत्री जी ने पुरे देश को सपना दिखाया था कि हवाई चपल पहनने वाला वेक्ति भी हवाई यात्रा कर सकता है लेकिन मान्य मंत्री जी का जवाब आया है कि हवाई किराय पर सरकार का कोई नियंतर नहीं है कमपनियों पर छोड़ दिया गया है क्या सरकार समाज के निचले पायदान पर रहने वाले वक्तियों के लिए एवं वरिस्ट नागरिकों के लिए किराय में सबसीडी देने के लिए कोई योजना बना रही है जैसे कि रेलवे या अन्य यात्रा के साधनों में दिया जाता है अध्यक्षी नागर विमानन शेत्र 1993 से समस्त रूप से एक डी रेगुलेटिट सेक्टर है और मैं आपके द्वारा मान्य सदस्य को और हाउस को भी सूचित करना चाहता हूँ कि जो economies of scale के argument है उसके आधार पर आज जो हमारे नागर विमानन शेत्र में 2014 में केवल 6 करोड यात्री होते थे पिछले 9 वर्षों में ये संख्या बढ़के साड़े 14 करोड यात्री प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी की नेतित में संभव हो पाया है और इसका एक मुख्य भाग उड़े देश का आम नागरिक की योजनाई है जहां viability gap funding सरकार के द्वारा दी जाती है ताकि उड़ान उन शेत्रों में प्रचलित हो जहां द्वित्य विश्व युद के बाद उन शेरों को नागरे उड़ान मंत्राले के नक्षे से ही मिटाय गया था और ऐसे कई शेर हैं जहां प्रधान मंत्री जी ने स्वत्व अपने आप interest लेकर रुची लेकर ये संभव कर पाया है उड़ारण के तौर पर उरिसा में जरसुगुडा का एरपोर्ट आसम में रूपसी का एरपोर्ट राजिस्तान में किशनगड का एरपोर्ट ऐसे कई एरपोर्ट हैं कुल मिलाकर 76 एरपोर्ट हैं जो उड़ान योजना में संभव हो पाए हैं उनका क्रियानवेन और उसी के साथ एक करोड़ तीस लाग ऐसे हमारे देश के यात्री हैं जिनोंने अपने जीवन में कभी भी उड़ान में बैट कर सफर नहीं किया केवल प्लेन को उपर से देखते थे वो उड़ान योजना के तहट आज प्लेन में सफर करने के लिए संभव हो पाया है प्रदान मंत्री जी का सपना साकार हुआ है और जहां तक हम लोग एर फैर्स की बात करें पिछले बार मैंने ये भी सदन में सूचित किया था कि सीजनालिटी के आधार पर एर फैर्स चलती है विश्व भर पर लो सीजन होता है वर्शकाल के जुलाई से ऑक्टोबर तक दसेरह के बाद हाई सीजन शुरू होती है और और उसके बाद दुबारा लो सीजन शुरू होती है और आज हमारे जो एर फैर्स हैं वो फर्स एसी के मुल्यांकन में ही पून रूप से कमपेटिटिव हैं और उसी के साथ साथ हमारा अनुमान है कि 2030 तक जो आज साड़े 14 करोड यातरी हमारे हैं ये बढ़कर 42 करोड यात मानिय मंत्री जी से पूछना चाहती हूँ कि क्या सरकार अपनी स्वयं के पूर्ण रूप से नियंते सरकारी एरलाइन संचालन करने की कोई योजना बना रही है यदि नहीं तो क्यो नहीं और सर अभी आपने युडान योजना की बात कही अभी अगल बगल आजमगड की अ अभी जवाब मानिय मंत्री जी देख जी मानिय सांसद महदया ने दोनों बहुत अच्छे प्रश्ण पूछे हैं सरकार ने विनिवेश एर इंडिया का भी किया है और यही चमतकार देखिए केवल एक नितित्व है जिसकी एक संकलबता थी कि भारत को एक नए नागर विमा प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी की दिड़ संकलबता के आधार पर वो एर इंडिया का विनिवेश संभव हो पाया है और आप देखिए अध्यक्ष मौदय जिस शेत्र में 2014 में केवल 400 प्लेन थे वही एर इंडिया के विनिवेश के बाद उसी कमपनी ने विश्व भर के इतिहास में सबसे बड़ा प्लेन का ओर्डर 470 प्लेन का ओर्डर विश्व में डाला है 250 बोईंग के साथ और 220 एरबास के साथ ये परिवर्तन आया है शेत्र में और जहां तक मानिय सांसद मौदय ने अपनी चिंता जताई आजमगड के बारे में मैं इनको विश्वास जल पास पास के एरपोर्ट कि अभी वर्तमान में लाइसंसिंग की प्रक्रिया चल रही है आप बिलकुल चंता मत करें हम आपको अश्वस करवाते हैं उडान योजना के आधा आधार पर हमने एक रूट भी दे दिया है आजमगड से लखनों के लिए और आने वाले वर्ष में लाइसंसिंग प्रक्रिया सबाब्त होने के बाद उसकी शुरुआत भी की जाए दिए स्री एटी मौमद बशीर जी मानने सदश्गन सभी मानने सदश्गों को